आजकल पाकिस्तान के सामने एक समस्या खड़ी हो गई है। एक्चुअल में हुआ क्या है कि जो टीएलपी की कार्यकर्ता हैं, fourth most popular party in the Pak, जिसे बोलते हैं तहरीक तहरीक लब लब के पाकिस्तान, ठीक है। तो एक्चुअल में क्या है कि इनकी जो कार्यकर्ता हैं, मतलब मुखिया हैं, उन्होंने ये कहा है कि एक हाथ में कुरान ले लो और एक हाथ में ले लो न्यूक्लियर बॉम्ब, और अमेरिका जैसे देश तो आपके पीछे आएँगे आपको मनी देने के लिए। एक्चुअल में क्या है, हुआ क्या है कि पाकिस्तान अमेरिका ने ये एक खबर उड़ाई है या फिर बोला है अमेरिकी राष्ट्रपति ने कि पाकिस्तान में घुसेगी अमेरिकी सेना और छीन लेगी सारे न्यूक्लियर बॉम्ब, क्योंकि पाकिस्तान के पास अराउंड 200 न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं। पाकिस्तान में कब हो, कब क्या हो जाए ये किसी को कुछ पता तो है नहीं है। तो इसलिए अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने ये कहा है कि हम पाकिस्तान के सारे न्यूक्लियर पावर प्लांट या न्यूक्लियर बॉम्ब है हम अपने कब्जे में ले लेंगे। इसमें जो आपके परवेज मुशर्रफ हैं और जो आपके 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 सेना के अधिकारी हैं, उन सब में लड़ाई झगड़ा पड़ा हुआ है। वो क्या कहना करना चाह रहे हैं कि जो आपका तहरीक तालिबान है, टीटीपी है, वो पूरे पाकिस्तान पे अपना कब्जा जमाना चाहती है। अगर ऐसा हुआ ऐसा हुआ तो जान आप आप जानते हैं कि क्या होगा, पूरे वर्ल्ड के देश खतरे में पड़ जाएँगे। और ज़्यादातर अमेरिका का मानना भी यही है कि पाकिस्तान की वजह से पूरी दुनिया ही खतरे में है। और टीटीपी ने तो यहाँ तक कर लिया है व्यवस्था कि उसने पूरे सारे डिपार्टमेंट को भी ऑर्गेनाइज कर चुका है। बस उसे इस मौके की तलाश है किस तरीके से उसका कब्जा पूरे पाकिस्तान पर हो जाए। पाकिस्तान पर कब्जा होने के बाद टीटीपी का पहला काम होगा पाकिस्तान की सरकार को नेस्तनाबूद करना, और इसमें टीएलपी भी आगे आ गया है। उसने भी इस टाइप के सरकास्टिक आपके कमेंट को, सरकास्टिक कमेंट को दिया है। मतलब क्योंकि आप जानते हो कि अमेरिका जब से नाइन इलेवन का हमला हुआ था तब से स्नैच एंड ग्रैब वाली पॉलिसी अपनाना चाहता था। अब ये देखने वाली बात होगी कि फ्यूचर में America snack snatch and grab वाली जो मंशा है कैसे पूरी करता है। उसने प्लान बनाना भी शुरू कर दिया है। और जैसा कि आप जानते हो कि 2001 में जब नाइन इलेवन का हमला हुआ था बिन लादेन के द्वारा हाई, प्लेन हाईजैक करके, तो उस टाइम पर जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने न्यूक्लियर पावर प्लांट से बनाए जाने वाले न्यूक्लियर बॉम्ब को अपने कब्जे में लेने का प्लान किया था। इसके लिए उन्होंने अटैक करने की भी सोची थी, लेकिन उस प्लान का क्या हुआ पता नहीं, लेकिन उस टाइम पर जनरल परवेज मुशर्रफ ने ये बोला था कि अगर अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर किसी भी टाइप का कोई हमला किया तो हम अमेरिका के साथ सीधा युद्ध करेंगे और युद्ध क्षेत्र में आएँगे। जैसा कि आप जानते हो कि अमेरिका की एजेंसियाँ पाकिस्तान के न्यूक्लियर बम को बचाने के लिए अरबों डॉलर खर्च करती हैं, काफ़ी सारा पैसा वो खर्च करते हैं। और ये आपका 2001 से लेकर के 2007 तक बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया गया है, आप सोच भी नहीं सकते हैं, ठीक है। तो ये घटनाक्रम आजकल चल रहा है और इसी के चलते आप देख सकते हैं कि 10 करोड़ डॉलर तो अमेरिका खर्च कर ही चुका है। और एक और आरोप लगाया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर खान साहब पर तो यहाँ तक आरोप है कि इन्होंने पैसे लेकर के कुछ मुस्लिम देशों को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को बेचा है, जैसे लीबिया है, ईरान है, उत्तर कोरिया है, है ना, उन्हें बेच, उसे बेच दिया है। और आप तो जानते ही हैं कि 2011 में जब ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान में मारा गया अबटाबाद में, तब पाकिस्तान के बारे में पूरी वर्ल्ड ने देखा था कि उसने किस तरीके से ओसामा बिन लादेन को छिपा के रखा हुआ था। जब उसे मार दिया गया तो अमेरिका ने भी बहुत बड़ी स्मार्ट स्मार्ट तरीके से उसकी डेड बॉडी को ही किसी के हाथों नहीं लगने दिया, नहीं तो मॉन्यूमेंट बना देते उसकी पूजा करते। और इस तरीके से जैसा कि हम जानते हैं तालिबान ख़त्म हो का तालिबान ने अफ़गानिस्तान में तो आपका कब्जा कर ही रखा है, तो ऐसा पाकिस्तान में भी हो सकता है। Thank you so much, have a nice day.